एक बार एक शहर में दो दोस्त रहते थे वो दोनों दोस्त एक दिन समुद्र किनारे शंक इखटा करने के लिए गए ताकि उन्हें शंकों को बेच कर वो अपने लिए कुछ पुझी जमा कर पाए दोनों दोस्त शंक इखटा करी रहे थे तब ही पहले वाले दोस्त को एक बड़ा शंक मिल गया और ये देखकर दूसरे वाले दोस्ते के मन में आया कि यार इसे तो बड़ा शंक मिल गया अब ये मुझे से ज़्यादा पेसा कमा लेगा तो फिर उसने सोचा कि अब मैं भी सिर बड़ा शंकी ढूनूँगा चाहिए ताकि मैं थोड़े ज़्यादा पेसे कमा पाओं तो बड़े शंग की तलाश में दोपर से शाम हो गई शाम से रात हो गई तो ना तो उसे बड़ा शंग मिला और बल्कि जो छोड़े शंग उसे मिले थे उन शंगों को भी उसने फेक दिये तो उसके हाथ में कुछ न और चो छोड़े शंग उसके पास में थे उसके उसे मिले तीन हजार रुपे और ये जानकर उस दूसरे वाले दोस्तों को बहुत दूख हुआ कि काश्मों छोड़े शंगों को फेकता नहीं तो अभी मेरे पास इससे भी ज़्यादा कमाई होती है उसकी दोस्तों उसे बता करने का मेरा मक्सद बिल्कुल शाफ है कि हम बड़ी-बड़ी चीजों के चक्र में कई सारी स्वर्डी चीजे या फिरक्र हम अमारी day-to-day life में भी कई सारी छोटी-छोटी चीज़ों को इग्नोर करते हैं। लेकिन ये बाद आपको जान देनी चाहिए, कि ये छोटी-छोटी चीज़े आगे जाकर बहुत विशाल रो धारन कर लेती है। हर छोटी चीज़ पर ध्यान लगाओ, उसे इग्नोर बत करो। आगे जाकर आपको इसकी आहिमेद पदा चलेगी। मैं ये भी नहीं कहे रहाओ कि आप छोटा सोचो और छोटा ही करो। मेरा कहना का मतलब भी है कि आप सोचो बड़ा, लेकिन उसके लिए हर वो छोटा काम करो, जिससे कि आपका लक्ष आपको हासिल हो। दोनों दोस्तों का लक्ष एक ही था, वो था पेजा। लेकिन पहले वाले दोस्तों ने बड़े पर भी फोकस किया और छोटे पर भी फोकस किया, और दूसरे वाले दोस्तों ने से बड़े पर फोकस किया, छोड़ी छोड़ी चीजों को इग्नोर कर दिया, और जहां उसे ज्यादा पैसे मिलने चाहिए थे, वहां उसे एक जई भारा